तो भाई लोग पहुँच गए, वाइड्स मोस्ट डेंजरस रोडों में से एक बहुत बुरा लग रहा है, अपनी बाइड को देखते हैं इस टाइड को देखते हैं और अपनी बाइक खड़िये हाँ पे, अब इसका कुछ मैटर रहा है ऐसा कि अभी हम जब रोड पर आ रहे थे, तो क्या मैटर हुआ अपना, कि यह हुआ कुछ यहां से शॉक कर यह, और यह, मतलब कि छोटा से एक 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 सिरेंट हो गया वो एकसिरेंट भी क्या था, कि जिस रोड से से जाने वाला यह रोड था, ऐसे जाती है, जैसे गाड़ियां वो जा रही है, इसे इसी रोड पर हम चल रहे थे बर आगे से एक लोकल यहीं हमाचल का बंदा था, उसने गाड़ी को बीच रोड पर काट दी तो पूरा का पूरा टक कर इसमें हो गया अपना, बट बंदा अच्छा था, नो डाउट कोई दिक्कत नहीं था, यह है कि उसने सारी चीजे हैंडल कर नहीं था, ठीक है भी है, गलती मेरी है, तो मैं पे करूँ है, तो अभी तो मैं आ गया हूँ, अब देखो, दो तीन घं सारी चीजे बहुत प्यारी तरीके से शॉट आउट हो गई है, कोई इतना बड़ा मैटर नहीं हो, बस यह था, यह सारी चीजे हुए, लूकल बंदे भी आ गये तो सारे हेल्प करने के लिए, तो उन्होंने बोला था, आपकी गलती नहीं और आप टेंशन मतलों, आप आग यह सारी चीजे हैं, बाकी सब सेफ हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मजे में हैं, थोड़ा सा मोडाल डाउन हो गया था, दिमाग सा खराब हो गया था, इतने बड़िया राइट चल रही थी, आप सारे शॉट देखी रहे थे, और बाए सटन के ऐसा हुआ कि हमने कुछ करा नही गलती कुछ भी नहीं, भीच में उसने, वो मतलब इनफेक्ट हमसे हमारे सामने किसी से कॉल पर बात कर रहा था तो उसने उसदर भी बोला कि यार मेरा साइड मीरर पे ध्यान नहीं था और एकदम से लग गई गाड़ी, तो बंदा भी अच्छा था और हमने भी फिर इतना इस नहीं किया उसको किसी चीज के लिए बस उसने हमने वोल देखो हम भी ट्रिप पर आये इतना दूर अब इसका जो भी है आप देख लो इसको तो उसने बोला आप जाओ वहां पर कराओ बाकी जैसे भी रहा था मैं आरो मैं करवा दूंग बस बाकी सब सभी है हो गया ओक तो अभी यह कराते हैं और ब्रेकफास में तो सुबह हमने वही अपना जू क्या पिया था शीतन वेच सूप पिया था अब कुछ खा भी लेते हैं थोड़ा सा एनरजी आ जागा और थोड़ा सा फिर मजे से करेंगे ब्लोग कि मैं 20 किलो मिटर आ गया मैंने कोई फिर उसके ब्रेक पहुंचेंगे अपनी लोकिशन पर तो अभी देखते हैं कराते हैं मिलते हैं आप से तो भाइब हमारी रेडी हो रही है और टाइम अभी हो रहा है दो और बाइक के शोकर आगे पूरे चेंज हो रहे हैं बागी तो चलो कोई दिक्कत नहीं जो होता अच्छे के लि शीतल, हास की लिए अभी अभी एक्सिदेंट के बाद कैसा लग रहा है लिए पहले तो मैं एक दम हो गई दब बुझे कुछ खादे मिलेगा तो मैं थोड़ा सा एसा और के सुदुक मारी बाइक की तुमारे सर्वेस को रही है और क्या तुम साथ बताना जब एक्सिदेंट ह तो बाद की जहां हम ताइम पहुंचे वाले थोड़ा थोड़ा थो राज़ते में रात के समय पर थोड़ा सटा लगता थो पाइक तो पस उस चीज को लिके में थोड़ा वरेड हो गई थी वाकी मैं तो गिरी नहीं तो उन्हीं दर तो था तो यह इतना बहता खरीदा किसल अब फिर से हमारी राइड कॉंटीनिव हो जाएगी तो सई चल रहा है अपना अभी लंच आता है लंच करते हैं चिली चिकन खाएंगे आज हम भूब लग रही है चाय पी लेना है उस टेम पर थोड़ा सा हो गया था है टिक बट लोकल बंदे सारे अच्छे थे उन्होंने सब बढ़िया था तो होग ऐसा रहा चीद अच्छे से जल्दी से सर्विस भी हो जाएगी अभी टाइम कितना हो रहा है तो बचके बाइस मिनट हो रहे हैं अभी और लगता है कि चार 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 बढ़ जाएगा तो रात की तसमें तक आज बाइक चलानी पड़ेगी पहाड अब आगे की जर्नी भी स्टार्ट करने का थोड़ा सा मोटीवेट रहना पड़ता है ना वो थाली की खाने की प्लेड बजाते हैं मैं कह रहे है तो मो बच्छी नी करते खाना लाग खाना लाग वाला सीन तो बहाई चिकन भी अपना आ गया चिली चिकन मस्त सम मस्त हिदम बागर भूख लगरी जल्ली से खाते हैं कटोरी मंदानों जल्ली से सर्फ परोगे तो भाई यहां खड़ी है सर्विस सेंटर में बाइक हमारी रॉलनी पीड़ गे और सोचा नहीं था यह सब कार्रेकर हम होगा देखो आगे से क्या पोरा ही खुला पड़ा है सब चीज तो यह बेंड हुआ है तो यह बेंड हुआ देखो अपर बाइक को देखते हैं इस टाइम पर भाकि अभी मैं इसके ब्यूटी उसको खोल दूआ है यह ब्यूटी इसकी फिर से अपनी चार चांब लगाईगी इनमें और अब यह दुबार रड़ होगी फुल पावर में को होता अच्छे दिखाल जो होगा है सो होगा कोई लिकत में आप तो जिकत की आपने अने देना बढ़िया से जा रहे हैं जैसे चल रहे था हम वैसे ही चलेगे बस हो जाता है किसी किल्कती से कभी हमारी कभी किसी और की तो कोई हो बात नियोंए बड़ देखो ना अया कहा न लाक्टोप मेरा इस साइड में पड़ावा है इधर है वो भी पर इसके पीछे मेरा फोकस था तो यह बाइक जो है इस तरफ सी गिरी थी और बैग लाक्टोप पीछे है अभी देखते हैं उसमें क्या हो सकता वाकि ठीक है जल्दी होगी और अभी थोड़ी देर में आपको फ उस पर धूब पड़ रही तो वह कैसा हो रहा है है जिसे सारे पर चाहों की बाद अलागे है स्नुप और फिर से जैसा मैंने आपको बाद आदा प्रेडिक्शन है उपर की तो यह देखो पूरा का पूरा पूरा चाहों में है पर उस पॉइंट पर धूब पड़ रही तो कम क्या हो दो यहां पर अपना लैप्टाप उपन कर लें लैप्टाप को सबसे पहले चेक कर रहा है को गिरी भाई की इसी तरफ में ती कहीं इसको डेमिज नहीं हो पर शुक ही हुआ है इस चीज़ को देख करकर कुछ नहीं हुआ इसे बस मैं अपनी वीडियो को एडिट क करने बैठ हूं में अब जब तक खाली टाइम में अडिट कर ले तो रात में फिर थक जाता हूं इसको खतम करता हूं एंदेन भी थोड़ी देर में अपन फिर राइट पर निक लेंगे अपनी हाला तेख कैसी हो गया क्या हो गया और इसे जुखाम हो रखा है भाई यहां पर राइडिंग जैकेट वगेरा है इसमें सारे गार्ट्स लगे वे गिए हैं बूट्स हैं बैग हैं गलोज हैं सब है निकाल दिया है अपना मैंने यहां पनी एडिटिंग करेंगे अभी फिलाल बैटके थोड़ा सा टाइम कंज्यूम करेंगे और सामने का महल भी बहुत अच्छा हो रखा है धुपारी जो रहा था और टाइम देख लो कितना हो गया भाई 5.39 और अब भी अप्रोक्स मेरको 104 किलो मेटर की बाइक राइड करनी है टाइम हो गया छे बच के 14 मिनट भार हो गया अंधेरा अब थोड़ी सी कंडिशन हो जाएगी हमारी क्रिटिकल यह चीज अब थोड़ा सा है बाक चीजों को सेट कर लें जल्दी से ठीक है भी चलते है यार थाइंकी सो मच बहुत मज़ा है आपसे मिलके और आपकी सर्विसेस बिल्खुस हो गया जल्दी देखूंगा अगर आते टाइम हो ना मिलता हो जाओंगा ठीक है चलो ओके अब कॉल नंबर भी आपका ना हाँ रहे हमाचली बंदेओ कि नो डाउट जिससे जिसने टककर मारी इंफेक्ट वो भी बहुत अच्छा था कोई दिक्कत नहीं यार चीजों को जाती कभी-कभी और यह मैं थोड़ा सा डेटा केबल लगा दू अपने गोप्रो में ताकि यह चार्ज भी होता रहेगा इसकी बा है ठीक है शीतल डन है हो जै माता दी और अब अपका सीन क्या है मैंने ना लाइट पर से अपनी कपड़ा हटा दिया है तो अब मेरी लाइट ऐसी रहेगी पर मैं इसको हां नीचे रखूँगा बैढ जो बैढ जो चोटा बैग पैंड रखा है अच्छा सोरी चोड़ो जिन से हमारी गाडी का एक्सिरेंट हुआ था था ना सो उनका कॉल आ तो देख लो यार जिस से हुआ वो भी कितना अच्छा कि इमाचली बंदा है ना इसलिए अच्छा है चीजों को समझ रहा है पूछ रहा है वो कह रहा था यार कि अब तक तो आप पहुंच गए होते मै बिकास अब दिस इंसिदेंट ओमाइग गॉड चले शी तू चलो क्या है हाँ हाँ पत्थर बत्थर है अरे तो भाईया वंधेरे में मैं क्या करूं इतना तो रहेगा वाई नीचे का औरो की भी तो लाइट लगी है गाइस इस टैम पे 6.5 और अंधेरा आपको पूरा अब जहां तक यह मेरी बस लाइट जा रही यह दिख रहा है आपको और आगे का सीन अभी एक 100 किलो मेटर का रास्ता है और यह 100 किलो मेटर सीधा ऐसा ही चलना है मेरे को एक तरफ खाई है तो दूसरी तरफ जंगल वाले पहाड़ और गाडियां एक एक दो दो आ रही है ब भाई साब एक तो रात उपर से ओफ रोडिंग इस लेवल का इधर स्टेंब एडवेंचर चल रहा है ना पूछ हो माद इसकी एक्सपेक्टेशन बिलकुल नहीं थी यह देख लो भाई ट्रक आ रहा है वाटर क्रोसिंग आ गई भाई साब नाला भेरा है बड निकाल लिए हम इस नाले से कोई बड़ी बात नहीं है अरे तुम मैं डरो भाई क्यों डर रही हो देरा देखके मैं चला रहा हूँ मेरे को डर रहा है तुम्हें लग रहा है अराम से बैठो चिल मार गए तुम गाने सुनो तुम ओ भाई देखरो रास्ता एक बस के आने का है सिरफ यहा में बहुत बड़ी साबाशी की बात तो निये पर कुछ टाइम और संजोग ऐसा बनाना के करना पड़ागी पाड़ना ही पड़ा और नहीं करते तो फिर आगे बढ़नी पाते बाकि यह है कि रोड एकदम बहुत अच्छे हैं लेन बढ़िया है अब मेरे जो यह वाले साइ सामने है शितल अब ता तुम्हें अच्छा लगेगा ना सामने भारा भारा सा पूरा आगया तो भाई लोग पॉँच गए वर्ड्स मोस्ट डेंजरस रोडों में से एक किन्नोर रोड और इतनों डेंजरस पहाड लग रहे हैं दिखने में क्या बताऊ मैं एक तरफ इतना पहाड और नीचे एकदम स्टिफ खाई एकदम घहरी गहराईयों में भी जा पाएंगे हैं त बास्ते पर आगे भाराई चुका ता इसलिए मैं निकल गए मैंने डिसीजन लिया और शाम का ट्राइम था अभी साथ ही बजे हथ से हत मेरे को लगता नो साड़े नो बजे तक मैं अपनी लोकेशन पर पहुंच जाँगो तो इतना बुरा नहीं है और अभी पहाड पी और में जिले प्रसाशन आपका स्वागत करता है मेरा मूँ तो हेलमेट में पर जस्ट कैमरा मेरे हलमेट के जस्ट भार है तो आप सोचो आप कितने एडवेंजरस फील कर रहे होगे स्टैम एडवेंचर व्यू देखते वे नेक्स्ट लेवल का एडवेंचर व्यू देख पर यह अभी आते टाइम में आपको डे में दिखाऊंगा यह वाला मस्त मस्त नजारा है पर इससे भी खतरनाक हैं भी तो आगे यह तो सिर्फ ट्रेलर शुरू है कोई दिक्कत नहीं और हल्किल किसी बूंदा बांदी सी लग रही है क्योंकि स्नोफॉल प्रिडिक्ट है त क्योंकि अभी कंडिशन वह नहीं है बागी तो पेट वूट सब सेट है पेट भरा पड़ा बढ़िया बस मुझे बाइक चलानी है अराम से कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर बाइक रोकनी पड़ेगी नहीं जैन सर आगे करनी एंट्री चलो भाई चेक पोस्ट पर अपना काम हो गया निकल गए फिर से आगे और 72 किलोमेटर लास्ट बचा है अभी और दो घंटे का टाइम साड़े साथ बच चुके हैं किन और रोड में चल रहे हैं इस से अधागी डिटेल में आपको भी बता नही गाइस पुलिस वालों ने क्या किया है एक्चुली हमें यह एकदम उपर वाले रस्ते पर छोड़ दिया वहां से नीचे से रास्ता बंद कर रहा था और हम अभी इस रोड पर चल रहें नीचे देख लो और यह वन वे रोड है इस गाड़ी के पीछे पीछे चल रहे है और यार क्या बोलू बाइक वाल उनको बोला भी था मैंने को बाइक को जाने दीजिये कह रहे था पत्थर गिर रहे आगे तो इसलिए रोड बंद कर रहा किसी के लिए नहीं अलाओ आपको इसी से जाना पड़ेगा मैं पिर मैं क्या करूं उन्होंने गाड़ी जा रही है इनके पीछे पीछे जाओ और आमसे रोड सही मिलेगा आगे आपको और जैसा कि लग रहा है कि ठीक मिलेगा क्योंकि अच्छा मोमेंटम था उस रोड पर भाई साब फुल पावर में आपना टाइम लैप्स देखा जैसा मस्तिक्दम मक्षन रोड चल रहा था आदे 45 मिनट इसका रास्ता और बचा था मेरे इसाब से तो वो पर अभी दिखा रहा है एक घंटे बारा मिनट यह देखो भाई भगवान ने कैसा वेलकम किया है अगर लाइट में दिख रहा होगा तो यह देखो स्नूफॉल हो रहा है स्नूफॉल फुल पावर स्नूफ पड़ रही है मैं पाली केरी अधा मैं केरी आ था मेरी कोई बात भातना था अब उधिक घण हो रहा है है ना कामरा में कैप्चर हो रहा है ना मस्त एक दम फुल पावर अभी ये शावर है ये रात भर होगा और मुझे लग रहा है जब तक पूरा धेर हो जाएगा इदर बाइक पर मेरी और बाइक खड़ी कर रखी में नहीं है अपर अपना बस समान निकालना है सबसे में चीज तो यही बसड है समान की और तो कोई नहीं बागी तो हो गए सारा एक बैग चला गए भया ले गए फाइनली दो फार्मर होंस्टे पहुंच गए भार से देखो क्या त्यूटी है पर इशू क्या है आज हमारा बसे रहा यहां पर है क्या अंदर वाला उक्यूपाइड है च अब का माना सारा अच्च करके खाना आगया खाना खाएंगे टाइम बहुत ज़ादा हो गया थंड हो गई और भार आभी रुक रुक के उसनो शाओर हो रहा है बरख पढ़ रहे धीरे धीरे करके लेखो अभी शुरू हो जागा फिर से तो वही चीज यह ज्यादा हो जाए इसका जो ओवर्व्यू है मैं आपको सुभा ही देए पाऊँगा क्यों कि राज जाद है और अंदर भी लोग है आपको ओवाज आ रहे हो कि चार लोग हमारे साथ है तो हम लोग हमारे लिए यह वाला स्टे है कैम्प के साथ और अंदर भी बहुत ब्यूटिफुल है तो बसी तो नहीं है आंका और अभी कि आपने सारी चीजे देख लिए आज क्या क्या हुआ मेरे साथ तो एड़ दी एंड बस यह कहना चाहूंगा जो होता अच्छे के लिए होता है ठीक है कोई बात नहीं जो हुआ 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 ठीक करा दी भाई थैंकी सो मच उनके उनको भ कि यार बहुत टाइम हो गया अंधिरा भी हो रहा है और इस व्लोग को मैं अब यहीं आइंड करता हूँ कि अभी स्नौ और पढ़ना शुरू हो रही है यहां पर तो मैं अंदर जाके पहले अपने आपको चेंज कर लो जली से ठका बहुत हुआ हूं साड़े दास हो चुके यहां पर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वाले एपिसोड पर ठीक है तिल देन बाबाय टेक केर